तो आज हम आपको जानकारी देंगे कि बरसात के मौसम में फ्रेंच बीन की खेती करके आप कैसे लाभ लाभान्वित हो सकते हैं।
किसान भाइयों नमस्कार। जैसा कि संदीप जी ने पूछा है, बरसात में फ्रेंच बीन की खेती किस प्रकार से करें, तो झारखंड एक सब्जी उत्पादक राज्यों में अपनी एक अलग पहचान बना रहा है और यहाँ के किसान बड़े मेहनती किस्म के किसान होते हैं। और बरसात में हम लोग खेती करने के लिए फ्रेंच बीन दो तरह की होती है, एक झाड़ीनुमा, एक लतानुमा। झाड़ीनुमा का मतलब होता है जो पौधे के खड़े हो रहते हैं, लतानुमा एक क्लाइंबर होती है जिसकी बेल के रूप में चलती है। और फ्रेंच बीन जो है, हम जो फली आती है हरी सब्जी के रूप में उसका प्रयोग करते हैं खाने में। बाज़ार में आप देखेंगे हरी फलियाँ और पीली कलर की फलियाँ बाज़ार में उपलब्ध रहती हैं, जो खाने में उनमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, क्योंकि ये दलहनी फसल है, इसमें अधिक प्रोटीन होने के कारण हमारे ग्रोइंग एज के जो बच्चे हैं उनके लिए अच्छा एक स्रोत होता है प्रोटीन का। और इसमें मैग्नीशियम, कैल्शियम, विटामिन्स भी बहुत सारे पाए जाते हैं, इसलिए हमारे लिए ये पोषक तत्व से भरपूर एक सब्जी होती है। इसलिए इसकी खेती हमेशा किसान भाइयों को करनी चाहिए, जो फ़ायदेमंद का एक सौदा होता है।
डॉक्टर साहब ने बताया कि फ्रेंच बीन काफ़ी लाभकारी होता है, खासकर जो बढ़ती उम्र के बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी लाभकारी होता है। अगर हम फ्रेंच बीन की खेती की बात करते हैं, बरसात की बात करते हैं, तो इसको कब लगाया जाता है, इसकी मतलब कौन सा महीना है जब इसको किसान अपने खेतों में लगाएँ इसको?
जी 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 बिल्कुल। आ, जैसा कि हम फ्रेंच बीन की खेती करेंगे, दो समय में इनकी खेती करते हैं हम। जैसे हल्का ठंड शुरू होता है, अक्टूबर नवंबर के महीने में लगाते हैं। एक हमारा झारखंड पठारी राज्य है और जैसे पठारी राज्यों में क्या हम लोग जून के महीने में इसकी खेती शुरुआत कर देते हैं, जो जुलाई अगस्त बरसात में हमको इसका उत्पादन मिल जाता है। तो जैसा कि इन्होंने पूछा, तो उसमें क्या होता है, जो फ्रेंच बीन की खेती के लिए जो बीज हम लेते हैं, प्रमाणित संस्था से बीज खरीदें। किसान भाई क्या करते हैं कि हम बीज अच्छा ना होने के कारण उनको नुकसान उठाना पड़ता है। तो सबसे पहले उनको ध्यान देना है कि हम किसी प्रमाणित संस्था, कृषि विज्ञान केंद्र है, विश्वविद्यालय के आउटलेट हैं, जो प्रमाणित दुकानें हैं, उनसे ही बीज खरीदें। और बीज की मात्रा के लिए जैसे कि हम बात कर रहे थे, दो तरह की फ्रेंच बीन होती है, एक लते वाली और एक झाड़ीनुमा। तो झाड़ीनुमा जो होती है उसका 80 से 100 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से हम रोपाई लगा सकते हैं। और जो लतानुमा होती है उसका हम 30 से 40 किलो बीज प्रति हेक्टेयर की दर से आवश्यकता होती है। अच्छा, बात करते हैं, बीज तो हमने ले लिया प्रमाणित संस्था से, बीज को हम लगाने से पहले उसका शोधन जरूर करें। बीज शोधन होता है बीज ट्रीटमेंट, जैसे हम लोग बच्चे छोटे होते हैं उसमें पोलियो की टीका लगाते हैं, ऐसे बीजों में भी ये टीका लगाना चाहिए, इससे आने वाले समय में कोई रोग और कीड़े उसमें नहीं लगे। और तो हम क्या करेंगे, जो बीज हम ले रहे हैं उसको एक किसी सफ़ेद पॉलीथीन पे बिछा लें या कोई बर्तन ले लें, उसमें दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से दवा मिलाएँ। दवा जो है थीराम है, कैप्टान है, कार्बनडाजिम है, कोई भी फंजीसाइड दवा आपको मिल जाती है, उस दवा को डाल करके हल्का पानी छींटें और धीमे धीमे मिलाएं, जैसे बालू और सीमेंट को घर बनाते समय मिलाते हैं। तो देखेंगे एक लेयर उसके ऊपर कलर की चढ़ जाती है। तो इससे क्या होता है, जो भी बाहर से आने वाले जो कीड़े हैं या बाहर से आने वाले रोग हैं, वाहक हैं, वो उसको नहीं अटैक कर पाते और हमारा बीज स्वस्थ होता है और हमारा जो अंकुरण अच्छा होगा और आने वाले समय में किसानों को अधिक मुनाफा होगा।
ठीक है ना। तो इस तरह से हम जो उसकी बुवाई करेंगे। बुवाई करते समय दो चीज़ों का विशेष ध्यान रखेंगे। और लता वाली जो सब्जी है और ये झाड़ी वाली है, दोनों में क्या होता है, पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी। जैसे लते वाली होती है उसका हम जो है पंक्ति से पंक्ति की दूरी कम रखते हैं, जैसे 35 से 40 सेंटीमीटर, 40 से 50 सेंटीमीटर। और लेकिन लत्ते वाली होती है तो उसका हम 100 सेंटीमीटर रखते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा फैलती है, उसकी बेल चलती है। और, और बीज से बीज की दूरी 10 सेंटीमीटर रखते हैं। कहेंगे खेत की तैयारी करते समय खाद में उर्वरक, जैसे गोबर की खाद, सड़ी हुई गोबर की खाद का प्रयोग करना। अगर थोड़ा सा कच्चा गोबर होगा तो उसमें हमें दीमक लगने का भय रहता है, इसलिए सड़ी हुई गोबर की खाद 20 टन प्रति हेक्टेयर की दर से उसमें डालेंगे। और नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, बीस किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्फोरस, साठ किलो पोटास, इसकी मात्रा को हम खेत की तैयारी करते समय मिला देंगे। नाइट्रोजन की जो मात्रा है उसका आधा भाग मिलाएंगे और फास्फोरस पोटास की पूरी मात्रा मिलाएंगे। तो नाइट्रोजन का जो आधा भाग बचा हुआ है उसको हम क्या करेंगे, दो भागों में बांट लेंगे। जैसे दस किलो बचा तो पाँच पाँच किलो दो भाग में बांट लेंगे। तो पहला जो नाइट्रोजन का मात्रा हम उसकी पहली सिंचाई पंद्रह से बीस दिन बाद जो पहली सिंचाई निराई गुड़ाई करेंगे उसकी, उस समय डालेंगे। और दूसरा नाइट्रोजन का भाग है दूसरी सिंचाई पर डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारे पौधों की वृद्धि और विकास अच्छा होगा और आने वाले समय में अधिक मुनाफा में वो फसल देगी।